Hi guys, this is Ayush and welcome back to the channel. बात करेंगे पांच swing trading stocks की जो कि अपने ब्रेकआउट लेवल के आसपास कहीं ना कहीं ट्रेड कर रहे हैं और आने वाले वीक्स में एक अच्छा मोमेंटम ऊपर के साइड देखने को मिल सकता है। स्टार्ट करते हैं निफ्टी से। निफ्टी जब से 16,800 से ऊपर के साइड जाना स्टार्ट किया है तब से ये कभी भी 20 मूविंग एवरेज को नीचे ब्रेक नहीं किया है। इसकी हम बात प्रीवियस 2-3 वीक से कर रहे हैं। अभी यहाँ पे 20,000 का हाई लगा के आया है और इसके पास जो रेजिस्टेंस है दैट इज इटसेल्फ 20,000, जो कि एक बहुत बड़ा राउंड नंबर है, इमीडिएटली क्रॉस नहीं होते इतने बड़ा राउंड नंबर। और दूसरा हमारे पास जो है सपोर्ट, वो जिस हिसाब से यहाँ पे एक ब्रेकआउट करके गया था तो this will act as a support. अभी यहाँ पे नेक्स्ट वीक के लिए जिस हिसाब से ये क्लोजिंग करके गया है वो कहीं ना कहीं निफ्टी इस रेंज में रह सकता है आने वाले वीक के लिए। इस रेंज में क्यों मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि देखो निफ्टी को ज़्यादा करेक्शन फिलहाल के लिए नहीं करना मुझे लग रहा है, क्योंकि अगर करना होता है ना इसके पास काफ़ी वजह थी पीछे। अगर यहाँ पे आप देखेंगे तो इसको कहीं ना कहीं नीचे अपना जो 20 मूविंग एवरेज कहीं इधर आ रहा था तो चाह तो ट्रेस कर लेता, लेकिन इतना ही स्ट्रॉन्ग, इतने स्ट्रॉन्ग मोमेंटम में है कि मैक्सिमम ये 20 तक अगर आना है तो आएगा। सेम अगर 2 से 3 दिन स्पेंड हो जाता है ना तो 20 मूविंग एवरेज थोड़ा सा ऊपर उठ के 19,500 के आसपास आ जाएगा और वहीं पे निफ्टी इसको टेस्ट करके धीरे से यहाँ पे ऊपर निकल सकता है। तो मैक्सिमम इस वीक के लिए मैं 19,500 देख रहा हूँ, वहां तक कोई दिक्कत नहीं है, आप अपने swing trading पोजीशंस को इनिशिएट कर सकते हैं, फुल क्वांटिटी में ट्रेड करेंगे। जब तक ये 20 मूविंग एवरेज के ऊपर है तब तक कोई दिक्कत नहीं है। अगर ये वापस से इसके नीचे आने वाले 2 से 3 वीक में आना स्टार्ट करता है तो फिर हमारे लिए ट्रबल बढ़ जाएगा, क्योंकि एक बार 20 मूविंग एवरेज क्रॉस होगा तो कम से कम 2 महीने की जो करेक्शन है वो स्टार्ट हो जाएगी। तो उसमें आपको करेक्शन में कुछ खास स्टॉक्स चलते नहीं है, तो उसमें आपको बहुत ही कम लेट से कि 20% क्वांटिटी में ट्रेड करना होता है। फिलहाल अभी जैसा कि हमने डिस्कस किया कि एक रेंज में ट्रेड कर सकता है निफ्टी, तो उस टाइम पे जो स्टॉक्स होते हैं इंडिविजुअल स्टॉक्स बहुत ही कम थोड़ा थोड़ा चलते हैं। एंड जब ये निफ्टी ऑलमोस्ट ये 20,000 को फिर से क्रॉस करेगा तो फिर एक फिर से रैली हर एक स्टॉक में आ जाएगी। ओके, बात कर लेते हैं बैंक निफ्टी की। कहीं ना कहीं सेम स्ट्रक्चर है बट स्टिल बैंक निफ्टी थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग दिख रहा है निफ्टी से भी। तो यहाँ पे अपने ऑल टाइम हाई से जस्ट एक 300 पॉइंट नीचे है। अगर आने वाले वीक में ये ऑल टाइम हाई क्रॉस हो जाता है 46,300 के आसपास तो यहाँ से अगेन एक रैली स्टार्ट होगी और अगेन आपको नेक्स्ट वीक में 47,000 तक देखने को मिल सकता है। लास्ट वीक हमने सेम डिस्कस किया था, हमने इस पॉइंट पर डिस्कस किया था कि यहाँ से एक ट्रेंड लाइन है, ये ट्रेंड लाइन अगर ब्रेक होता है तो आपको कम से कम 45,500 जो कि ऑल टाइम हाई है और इस ये क्रॉस होता है तो फिर 46,000 तक के टारगेट दिखेंगे। एक हज़ार पॉइंट ये इस वीक में जा चुका है, तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा ये भी ओवर स्ट्रेच्ड है। नेक्स्ट वीक में मे बी यहाँ पे कंसोलिडेशन हो जाए। दो चीजें हैं, जिस हिसाब से ये डोजी बना के गया, अगर ये डोजी का लो क्रॉस होता है तो ये समझ जाना कि ये रेंज बना चुका है 600 पॉइंट 700 पॉइंट का, ठीक है, जो कि बैंक निफ्टी के लिए हार्डली 1.5 से 2% है। इस रेंज में 4 से 5 दिन टाइम स्पेंड कर सकता है, उसके बाद ही ऊपर निकलना होगा तो निकल जाएगा। ओके, अगर इसको लेट से कि मंडे को इमीडिएटली थोड़ा सा गैप अप ओपन हो जाता है, उसके बाद फोर्टी सिक्स थ्री हंड्रेड के ऊपर मंडे को या फिर ट्यूसडे को क्रॉस कर देता है, तो फिर पूरा वीक ऊपर बिक जाएगा आपका और यहाँ पे आप ब्रेकआउट के लिए ट्रेड भी ले सकते हैं। ये हो गया आपका बैंक निफ्टी। आइए स्टॉक्स देख लेते हैं। सबसे पहला स्टॉक हमारे पास जो है दैट इज गेल। इस वीक के लिए मेजर हम बैंक निफ्टी पे फोकस करेंगे, मतलब जो बैंक निफ्टी के स्टॉक्स है बैंकिंग सेक्टर्स के और कुछ इधर उधर के स्टॉक्स है, जैसे कि गेल हो गया एक उसमें से, बाकी स्टॉक्स हम देखेंगे तो वो सारे स्टॉक्स हम एक बकेट बना के क्वांटिटी अपने डिवाइड करके अपना पोर्टफोलियो को इस वीक के लिए मैनेज करेंगे। ओके, ये आपका गेल का चार्ट है, 112 के आसपास इसका एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। अभी जो ट्रेड कर रहा है 111.5 के आसपास ट्रेड कर रहा है। जिस हिसाब से ये कंसोलिडेशन फेज में है, चांसेस इसके हैं कि अगर निफ्टी थोड़ा भी सपोर्ट करता है ना तो यहाँ पे एक प्रॉपर कैंडल आपको क्लोजिंग मिल जाएगी, उसके बाद अपनी एंट्री आप बना सकते हैं ऊपर की साइड। मेक श्योर कि यहाँ पे कैंडल क्लोजिंग का वेट करेंगे, बिकॉज ये स्टॉक्स तो थोड़ा सा स्पाइक देने वाले हैं। जैसे कि लेट से कि यहाँ पे अगर आपने देखा होता ब्रेकआउट पर अगर ट्रेड कर रहे होते तो इमीडिएटली अगर आपने लेना था तो ये आपका स्टॉप लॉस हिट करके आएगा। अगर आपने कैंडल क्लोजिंग का वेट यहाँ नहीं किया तो स्टॉप लॉस हिट है। सेम यहाँ पे आप गलती नहीं करेंगे, कैंडल क्लोजिंग का वेट करेंगे। अगर 112.5 इसके ऊपर एक कैंडल क्लोज हो जाता है, मैं लिख देता हूँ 112.5, इसके ऊपर अगर एक कैंडल क्लोज हो जाता है तो हम यहाँ पे एंट्री बनाएंगे। स्टॉप लॉस हमारा हार्डली पाँच परसेंट का रहेगा और टारगेट हम यहाँ पे सात से दस परसेंट का प्लान करेंगे आने वाले दो वीक, मतलब कि पंद्रह दिन के अंदर अंदर। ओके, यहाँ से निकलेगा तो ये कम से कम तीन महीने का रेंज है। जितना ही रेंज होता है ना, कम से कम उतना तो ऊपर आप प्रोजेक्ट करके इजीली टारगेट प्लान कर सकते हो, उतना ये देके जाएगा आपको। ये हो गया आपका गेल। नेक्स्ट वीक के लिए इसको ट्रैक करना काफी अच्छा स्टॉक है। सेकंड स्टॉक हमारे पास है बैंकिंग सेक्टर का, अगेन केनरा बैंक। इसको मैं दो तीन वीक से ट्रैक कर रहा हूँ कंटिन्यू, जिस हिसाब से यहाँ पे ब्रेकआउट किया था, लेकिन मैं यहाँ पे ले नहीं पाया या फिर आप लोगों को क्यों नहीं दिलाया, क्योंकि जस्ट यहाँ से चार परसेंट ऊपर एक अगेन रेजिस्टेंस आ रहा था। तो मैंने बोला कि ये एक बार क्रॉस हो जाए फिर इसको हम देखेंगे। अभी यहाँ पे ये क्रॉस हो चुका है और बैंक निफ्टी भी थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग दिख रहा है, तो आने वाले वीक में ये भी आपको कुछ ना कुछ ऊपर की साइड दिखा सकता है बड़ी कैंडल्स, लेकिन स्टिल थोड़ा सा वेट करेंगे। एंड जिस हिसाब से थोड़ा सा सेंटिमेंट डाउन दिख रहा है, अगर इसको भी नीचे आना है तो लोगों को ट्रैप ऑलरेडी कर चुका है इस पॉइंट पे, काफी लोग एंट्री बना चुके हैं, ये जो कैंडल क्लोजिंग आई थी। उसके बाद अगर लेट से कि नेक्स्ट वीक में एक ऐसी कैंडल मिल जाती है तो फिर ये ट्रैप करके नीचे आ जाएगा। अगेन एक हफ्ते दो हफ्ते क्रॉस सस्टेन करेगा यहाँ, फिर बाद में इसको ब्रेक करेगा, तब का तब देखेंगे। लेकिन अगर वहीं पे ये, ये जो दो डोजिया बनी इसका high three forty four, three forty four को ये अगर ऊपर के साइड क्रॉस कर देगा तो यहाँ पे आप एंट्री बनाएंगे और यहाँ पे अगेन आपका वही पाँच से छः परसेंट का स्टॉप लॉस रहेगा। मे बी आपका ये जो रेंज है इसके जस्ट नीचे डाल सकते हैं थ्री थ्री लेट से कि टू के आसपास, तो यहाँ आप स्टॉप लॉस डाल देंगे अपना पाँच परसेंट का, और अगर ये इसके ऊपर निकलेगा तो फिर आप यहाँ पे सात से आठ परसेंट का टारगेट भी प्लान कर सकते हैं। पीएसयू बैंक्स थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग दिख रहे हैं तो उसमें से एक केनरा बैंक अच्छा पिक हो सकता है नेक्स्ट दो तीन चार वीक के लिए, लेकिन इसको निकलने देना है, पहले स्टॉक बोलेगा उसके बाद हम एंट्री बनाएंगे। ठीक, थ्री फोर्टी फोर के ऊपर जब तक नहीं निकलता तब तक वेट एंड वॉच है, इसके ऊपर निकलेगा तो हम यहाँ पे पोजिशंस को क्रिएट करेंगे।
नेक्स्ट अगेन बैंकिंग सेक्टर, ये भी पीएसयू बैंक है, बैंक ऑफ इंडिया। ये अपने बेस पे अभी ट्रेड कर रहा है, जिस हिसाब से बैंक निफ्टी अपने ऑल टाइम हाई पे थे, तो यहाँ पे अभी ये बॉटम से निकला है। अभी इसका करेक्शन जस्ट ओवर हुआ है। करेक्शन कब से स्टार्ट हुई थी? फोर्टीन दिसंबर, ऑलमोस्ट एक डेढ़ साल का करेक्शन हो चुका है। और अगर आपको मैं 200 का मूविंग एवरेज लगा के दिखाऊं, let me switch it, okay ठीक है, यहाँ पे 200 का मूविंग एवरेज पे मल्टीपल टाइम टेस्ट किया हुआ है। और अगर आप ऊपर से यहाँ पे फिबोनाची लगाएंगे, ये जो पूरी की पूरी रैली थी नीचे से, तो ये एग्जैक्ट 62%, 61.8% के आसपास ये टच करके ऊपर निकला है। तो कहीं ना कहीं इसका जो फिबोनाची का है वो भी करेक्शन ओवर हो चुका है। 200 पे आना था, इसको भी 3-4 बार टेस्ट कर चुका है, तो करेक्शन यहाँ पे ओवर हो चुका है। ये 100% श्योर है कि इस पॉइंट के नीचे नहीं जाएगा, तो बट ऑब्वियसली 20% का स्टॉप लॉस हम नहीं डाल सकते यहाँ पे ना। तो हम यहाँ पे क्या प्लान करेंगे ना, थोड़े क्वांटिटी यहाँ पे हम डालेंगे अभी, ओके। उसके बाद थोड़ा सा ना एक काइंड ऑफ आप ऐसा वाला जो कंसोलिडेशन है वैसा और बनने दो। कुछ क्वांटिटी यहाँ पे 50% डाल के बैठिए। स्टॉप लॉस कहाँ पे है? ये जो ट्रेंड लाइन इसके जस्ट नीचे, 80 के जस्ट नीचे, ठीक है। यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस डाल दीजिए, लेकिन क्वांटिटी हाफ। उसके बाद थोड़ा सा ना करेक्शन और बढ़ने दो, या फिर देखो let's say कि ऊपर जाता है, कोई बात नहीं, इसको निकलने दीजिए। इसके पास एक रेजिस्टेंस यहाँ पे और है 88 के आसपास, ठीक है। तो फिर यहाँ पे आपको मौका मिलेगा। अगर ये लेट से डायरेक्टली 88 पहुंच जाता है तो जो पहला वाला 50% क्वांटिटी आपने डाला था उसमें तो प्रॉफिट हो रहा होगा। उसके बाद थोड़ा सा वहां पे टाइम स्पेंड करेगा, फिर जब ब्रेकआउट करेगा ये वाला जो रेजिस्टेंस है इसको, तो हम यहाँ पे अनदर क्वांटिटी अपने ऐड करेंगे जो कि मे बी 10 दिन के अंदर अंदर हो जाना चाहिए इसको अगर ऊपर जाना है तो। या फिर दूसरा केस कि आपने क्वांटिटी यहाँ पे ली, उसके बाद इमीडिएटली नीचे आ गया, कोई बात नहीं, आपके स्टॉप लॉस हिट हो गया। उसके बाद वेट करेंगे दोबारा से री एंट्री का, जब ये अगेन यहाँ पे स्विंग बना के ऊपर निकलेगा, ठीक है। अगर नीचे आ रहा है तो एक स्विंग बन जाएगा ना, उसके बाद हमें एक अच्छा से स्टॉप लॉस मिल जाएगा और उसके बाद हम फिर से री एंट्री कर सकते हैं। इसको हम ट्रैक करेंगे आने वाले 2-3 वीक तक। फिलहाल के लिए आप हाफ क्वांटिटी डाल के छोड़ दीजिए, उसके बाद अगर इसको ऊपर निकालेगा तो हम क्वांटिटीज को धीरे धीरे ऐड ऑन करेंगे। नेक्स्ट सेकंड लास्ट स्टॉक हमारे पास एम्फेसिस, ये आईटी का स्टॉक है। आईटी जिस हिसाब से अभी थोड़ा सा नीचे से रिकवर कर रहा है, बट अभी इन्फी का अगेन रिजल्ट आया और तोड़ दिया पूरे के पूरे जो भी आईटी स्टॉक है सबको नीचे तोड़ा है। तो यहाँ पे ये भी गैप डाउन ओपन हुआ था, बट इंटरेस्टिंग चीज ये है ना कि 5% नीचे खुलने के बाद भी ये 10% ऊपर यहाँ से क्लोज करके गया है। यहाँ पे हर एक स्टॉक नीचे खुला था आईटी का, लेकिन इसमें एक ऐसा चीज है ना कि ये 10% ऊपर क्लोज कर गया। अगर आप टेक महिंद्रा देखेंगे, अगर आप इन्फी देखेंगे, टीसीएस देखेंगे, जो जहां पे ओपन हुआ है minus eight, minus five, minus six percent, वो वहीं पे क्लोज करके गया है, काइंड ऑफ डोजियां बनी है। लेकिन इसमें ये कैंडल बनी है मारूबोजू, तो उसमें कुछ तो है, ओके। अभी यहाँ पे बड़े प्लेयर्स का हाथ डेफिनेटली घुसा है और नीचे से आप देखेंगे तो कम से कम ये 50-60% की करेक्शन है, ऊपर से कम से कम दो ढाई साल से करेक्शन कर रहा है और 50-60% का करेक्शन है। 200 का मूविंग एवरेज को इजिली ऊपर ब्रेक करके सस्टेन कर चुका है। अब यहाँ से इसकी बारी है जो 20 को फॉलो करने की। ये रहा आपका 20 मूविंग एवरेज, 2 से 3 वीक के अंदर अंदर ये कहीं यहाँ आ जाएगा।
जिस हिसाब से ये स्ट्रेंथ है ना, दो तीन वीक के अंदर अंदर इक्कीस सौ बाईस सौ के आसपास आ जाएगा। उसके बाद ये क्या करेगा, ट्वेंटी के हिसाब से ही चलते रहेगा, जिस हिसाब से ट्वेंटी ऊपर बढ़ेगा वैसे चलते रहेगा। तो इसमें भी स्टॉप लॉस आपको थोड़ा सा बड़ा हो जा रहा है, इसलिए आई रिकमेंड कि हाफ क्वांटिटी यहाँ प्लान कीजिए। स्टॉप लॉस आपका कहीं ना कहीं बाईस सौ के आसपास रहेगा, ठीक है, जो कि सात से आठ परसेंट है। बट अगर आप हाफ क्वांटिटी लेते हैं तो पोजीशन साइजिंग आपका कम रहेगा ना, तो आप इसको मैनेज कर लेंगे सात परसेंट के जो भी स्टॉप लॉस है। यहाँ लेके इसको छोड़ दीजिए। उसके बाद आने वाले वीक में यहाँ पे अगर एक डिप मिलता है तो क्वांटिटी हम ऐड करके वापस से ऐड करेंगे यहाँ पे, ठीक है। इसको दो तीन बार में इसको ऐड करेंगे ट्रांचेज में, एक यहाँ पे, उसके बाद एक अगर डिप मिलता है तो इधर कहीं पे या फिर इधर कहीं बाईस सौ के आसपास। उसके बाद जब ये इस कैंडल का हाई क्रॉस करेगा तो हम यहाँ पे बाकी क्वांटिटी ऐड करेंगे। Now let's say कि ये सारे प्लान एक्ट नहीं करते हैं, डायरेक्टली एक यहाँ पे फिर से बड़ी कैंडल बना देता है, तो फिर इसमें हम सिर्फ और सिर्फ हाफ क्वांटिटी जो भी हमने यहाँ पे बाई किया हुआ है मंडे को, उसको लेकर ट्रेड करेंगे और इसमें क्वांटिटीज ऐड आगे नहीं करेंगे जब तक ये फिर से आ, कुछ ना कुछ कंफर्मेशन ना दे या फिर एक kind of flag and pole pattern या फिर आप कह लीजिए कि कंसोलिडेशन ना बना के ऊपर निकले, ठीक। ये हो गया आपका लास्ट एक स्टॉक बचा है हमारे पास जो कि ग्रैनुअल्स। इसका हमने डिस्कस किया था दो वीक तीन वीक पहले, अभी हमने इस पॉइंट पर डिस्कस किया था जब ये ब्रेकआउट दिया था। सेम करंट प्राइस पे ये ट्रेड कर रहा है, तो जो लोग लेके बैठे हैं उसको आप होल्ड कीजिए। अगर आपने नहीं लिया है तो वेट कीजिए, अगर ये वापस से आ, इसके ऊपर निकलता है, ठीक है, ये जो तीन सौ पंद्रह का लेवल है, तीन सौ पंद्रह के ऊपर एक निकलता है तो एक बहुत ही अच्छी एंट्री है इसमें। आप यहाँ पे इजीली एंट्री बनाएंगे और कम से कम तीन सौ चालीस, यहाँ से दस से बारह परसेंट ईजिली है ये आपको कैप्चर करने के लिए। स्टॉप लॉस अगेन आपका कम से कम हार्डली पाँच परसेंट रहेगा, तीन सौ के आसपास स्टॉप लॉस डाल दो आप और तीन सौ चालीस तक के लिए प्लान करेंगे, जो कि बहुत ईजिली आपको देके जाएगा। वेट कीजिए, तीन सौ पंद्रह के ऊपर अगर एक दो घंटे सस्टेन करता है तो अपनी क्वांटिटीज ऐड करेंगे, पाँच परसेंट स्टॉप लॉस, उसके अकॉर्डिंग आप अपने टारगेट्स को प्लान कर सकते हैं। और जो लोग होल्ड कर रहे हैं वो स्टिल इसको होल्ड कर सकते हैं। आइए बात कर लेते हैं लास्ट वीक के कुछ स्टॉक्स की। हमने लास्ट वीक चार स्टॉक का डिस्कशन करी थी और इसमें एक टाटा कम्युनिकेशंस था जो कि करंट प्राइस पे जो ट्रेड कर रहा है, सेम हमने यहीं पर डिस्कस किया था। ये फ्राइडे की कैंडल है, तो अगेन यहीं पे ट्रेड कर रहा है, आप इसको होल्ड कीजिए। जो लोगों को न्यू कैन पोजीशंस बनानी है वो स्टिल करंट प्राइस पे कुछ क्वांटिटी ले सकते हैं। जो लास्ट स्विंग है इसके नीचे स्टॉप लॉस डाल के बाकी क्वांटिटीज को ऐड करेंगे हम ऑल टाइम हाई के ऊपर सिक्सटीन फाइव फिफ्टी के आसपास। ओके, अभी यहाँ पे second last stock national aluminium, इसमें हमने क्या डिस्कस किया था कि हाफ क्वांटिटी हम प्लान करेंगे इस पॉइंट पे। इस कैंडल पर हमने डिस्कस किया था कि हाफ क्वांटिटी प्लान करेंगे अगर ये डायरेक्टली निकल जाता है तो, बाकी हाफ क्वांटिटी जो हमारी बची हुई थी वो हम रिट्रेसमेंट के लिए प्लान कर रहे थे ऐड करने के लिए। बट अगेन जो कि आप चाहते हो हमेशा नहीं हो सकता, रिट्रेसमेंट इसमें नहीं मिली, बट स्टिल अगर आपने हाफ क्वांटिटी में भी प्लान करा होगा तो कुछ ना कुछ पाँच परसेंट ये देखे गया है। सेकंड लास्ट स्टॉक हमारे पास कैपलिन पॉइंट, ये एक अच्छा आपको टारगेट इस वीक दिया हुआ है। अभी हमने क्या डिस्कस किया था, ये एक लाइन लगी हुई है एट थर्टी का जो कि हमने लास्ट वीक पे ड्रॉ करी थी। इसके ऊपर अगर आपने बाई करा हुआ है तो हार्डली आपका ये लास्ट स्विंग पे चार परसेंट का स्टॉप लॉस था और इजीली एक कैंडल में आपको साढ़े सात से आठ परसेंट दे के गया। आई होप आपने इसको लिया होगा और इसमें आपको अगर आपने होल्ड करना है तो करंट सेम प्राइस के हिसाब से आप होल्ड कर सकते हैं, बट जो लोग टॉप पे बुक किए हैं वेल एंड गुड, आप वन इस टू लेके बुक भी कर सकते थे, ठीक है। जो लोग नहीं बुक किए हैं मे बी आप चार परसेंट अभी बचा है तो आप बुक भी कर सकते हैं, लेकिन आपको अगर होल्ड करना है तो स्टॉप लॉस ट्रेल नहीं करेंगे। यहाँ पे मे बी आपका रिटर्न्स के लिए आए तो हिट कर सकता है। स्टॉप लॉस आपका जहाँ था वहीं रहेगा आठ सौ के आसपास, और होल्ड करना है तो आप बड़े टारगेट्स के लिए होल्ड करेंगे, बट इसमें टाइम जाएगा। दो महीने का अगर आपको वेट करना है तो ही आप इसको होल्ड कीजिए। लास्ट स्टॉक वेल्पसन इंडिया है, इसमें कोई ट्रेड एक्टिवेट नहीं हुआ है, इस कैंडल पर हमने ड्रॉ किया था और अभी तक इसके ऊपर नहीं निकला है, तो इसको आप इग्नोर भी कर सकते हैं नेक्स्ट वीक के लिए। अगर निकलता है तो भी आप इसको इग्नोर कीजिए, बाकी स्टॉक हमारे पास है अभी। ओके, ये हो गए स्टॉक्स जो कि आप नेक्स्ट वीक में ट्रैक कर सकते हैं, ट्रेड कर सकते हैं, बट अपना रिस्क मैनेजमेंट ध्यान में रखते हुए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, अगर आपको एनालिसिस पसंद आई, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी डेफिनेटली वीडियो को लाइक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye and thanks for watching.